हेलो एब्रिवन वेल्कम बैक टू मैं चैनल कैसे हैं आप सब लोग आशा करती हूं आप सब ठीक होंगे और कॉमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप सब लोग कैसे हैं तो आज मैं बनाने चाहा रही हूं first aid box बहुत सारी स्कूलों में बच्चों को ये project दिया जाता है घर में करने के लिए कि first aid box को बनाएं तो बस उसी basis पे मुझे भी मेरी बेटी को एक project मिला था तो उसी पे मैं first aid box मैंने घर में बनाए था तो सोचा क्यों ना आपके साथ share करूँ तो चलिए start करते हैं first aid box बनाना तो सबसे पहले मैंने ले लिया है एक box और ये box आप इसकी जगा शू box भी ले सकते हैं तो इसको सबसे पहले मैं आप देख रहे होंगे कि इसमें कोई इसका ढखकन नहीं है कुछ नहीं है तो मैं इसी से ही इसका ढखकन मिनाँगी पहले तो ये sides में जो है इसको मैं cut कर लूँगी cut करने के बाद इसका भी मैं use करूँगी कि इसमें से कोई भी चीज मुझे डिसकार्ड नहीं करनी है सारी चीजों का मैं इस्तेमाल करके इसको बनाने वाली हूँ तो अब सबसे पहले साइट का ये कट कर लूँगी जो दोनों साइट के ये लगे हुए हैं तो इनको कट करने के बाद आप देखेंगे कि ऊपर की कोई लिड नहीं है तो मुझे उपर की लिड को तियार करना है तो मतलब इसका धकन बनाना है तो उसके लिए मैं क्या करूँगी ये जो आप देख रहे हैं इसका दो साइट में है तो एक साइड का मैं कट कर लूँगी और दूसरी साइड का वैसे ही रहने दूँगी तो मैंने एक साइड का इसको कट कर लिया है बहुत अच्छे तरीके से बहुत सफाई से करना है क्योंकि गत्ता जरा सा भी दर से उधर कट गया तो इसलिए मैं खुद कर रहे हूं बच्चों से होगा नहीं सीजर वगारा से तो यहां से फिर मैंने अब मैंने एक साइड का कट कर लिया उसके बाद मैं यहां पर लगा दूँगी टेप टेप लगाने के बाद मैं इसको जोड़ के एक बहुत ही अच्छा सा धक्कन बना लूँगी तो धक्कन मेरा तयार हो गया है अब मुझे बाक्स के अंदर पार्टीशन देना है सामान को रखने के लिए तो जो साइड से मैंने कट कर लिए थे दोनों पीसी उनका मैं इस्तिमाल करूँगी तो यहां पर मेरे पास कुछ अवैलेबल नहीं था दूरिंग लोक डाउन तो मैंने क्या किया है जो प्रिंटर में यूज होते हैं पेजिस उसी का इस्तिमाल कर रही हूँ मैं यहां पर और मैंने लगाया है वाइट पेपर आप चाहें तो कोई भी पेपर लगा सकते हैं तो बस उसको कट करके जैसे जैसे बॉक्स है बॉक्स को पूरे वाइट पेपर के साथ कवर कर दूँगे झाल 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 तो बोक्स मेरा हो गया है ready सारा मैंने cover कर लिया है अंदर बाहर सब साइट ससकी सारी cover कर रही है जितना मेरे पाल समान के availability थी घर में मैंने उसी हिसाब से इस्तेमाल किया है तो अब मैं partition तयार कर लूँगी बस इनको भी मैं cover कर लूँगी white paper से cover करने के बाद उनको favicol से चिपका दूँगी कर दो झाल तो box ready होने के बाद मैं उसके उपर वाले पार्ट पे box के ढकन के ऊपर मैं ड्रॉ कर लोगी red cross का sign और मैंने इसको paint कर दिया है red color के साथ बहुत easy है scale से measure करके उसको draw किया है तो उसके बाद मैं sides में लगा दूँगी जो शाइनिंग वाला टेप आता है मार्किट में बस वही रेड कलर का मेरे पास अवैलिबल था घर में तो बस उसी को मैं लगा के इसको दकुरेट कर दूँगी तो बाक्स मेरा रेडी है अब आप फर्स्ट एट बाक्स में जो जो समान होता है वो सारा डाल ठीजे है मैंने डाला है ड़्टल, सीजर, बटाडिन, परसुचा मोल, इनो, विक, सीजर एड़ आप जो चाहें वो डाल सकते हैं अपने फर्स्ट एट बोक्स में झाल